सही रास्ता चुना उन्होंने दो टूंक कह दिया कि काम ऐसे हो जो वर्तमान तो ठीक करे ही बविश में भी कई कई दसकों तक बनारस को लाब पहुंचाए मेरे प्यारे कासि बाती भाईयों बेनों मुझे बताईए जो काम हो रहा है वो बविश्य के लिए भी काम आने वाला है ना आने वाली पीडियों को भी काम आने वाला है ना यहां के युवाओं के बविश्य को उजवल बनाने वाला है ना सारे हिंदूथ्वतान को कासी की तरफ खीच लाएगा कि भी भी लायगा? सारा हिंदूथ्वतान कासी देखने आएगा कि नहीं आएगा? साथ्यो! आज हम देख रहे हैं कि जब दूरगामी प्लानिंग होती है तो किस तरह नतीजें भी निकलते हैं? बीते आठ बर्षों में कासी का infrastructure कहां से कहां पहुच गया है इसे किसान हो मददूर हो व्यापारी हो सभी को लाब हो रहा है व्यापार बढ़ रहा है कारोबार बढ़ रहा है टूरिजम में विस्तार हो रहा है रिच्षा वाला भी कह रहा है जाब दिन पर इतना काम मिल रहा है व्यापारी कहता है जाब 6-6 महिने का माल एक महिने में बिग जाता है हो रहा है कि नहीं हो रहा है तेजी आई है कि नहीं आई है और ये जो सडके बन रही है ये जो गरीबों के घर बन रहे है जो पाइपलाइन बीच रही है इनमें जो सामान लगता है उसे सिमेंट, स्टील और निर्मान से जुड़े दुसरे उद्योगों का छोटे मोटे दुकानदारों का उनका भी बिजनेस बढ़ रहा है यानि ये वारा नसी और इस पूरे छेत्र में रोजगार का भी एक बहुत बड़ा माज़्यम बन रहा है बनारस के लोग जिस दुर्गामी सोच पर चले आज उसका लाफ पूरे छेत्र को हो रहा है आज कासी के चारो तरब देखे तो रिंग रोड चोड़ी नेशनल हाइवे हो बाबतपुर सिटी लिंक रोड हो आशापुर आरोबी चौका गाठ लहर तारा फ्लायोवार महरमूर गंज, मनवाडी, प्लायोवार ये साब बनारस के लोगों का जीवन कितना आसान बना रहे है रेलोवर ब्रीच, वरुणा पर ब्रीच जब बन जाएंगे इस से बनने से ये सुविदा और बढ़ने वाली है आज काथी की तीन और सडकों के चोड़ी करण का काम शुरू हुआ है इससे मव आजमगड